basic mantra के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको वीडियोस मिल सकें।
नमस्कार साथियों, basic mantra में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा वीडियो है कि अपनी manav sampada आईडी पर Reporting Officer kaise change करें। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गूगल या फिर क्रोम ब्राउज़र में जाकर ehrms टाइप कर लेंगे। इसके बाद इस पर हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद अपना डिपार्टमेंट सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका डिपार्टमेंट है। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेते हैं अपना डिपार्टमेंट बेसिक एजुकेशन। उसके बाद हम अब यहाँ पर नीचे अपनी manav sampada आईडी डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और कैप्चा को फिल करेंगे। कैप्चा को फिल करते समय आप कैपिटल, स्मॉल लेटर आदि का ध्यान रखें। कैप्चा फिल होने के बाद एक ओटीपी आएगा। साथियों, इससे पहले manav sampada पर ओटीपी आना बंद हो गया था, लेकिन अब नई अपडेट हुई है और आप manav sampada आईडी को बिना ओटीपी के नहीं ओपन कर सकते। तो यहाँ पर हम लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पर हमने कैप्चा फिल कर दिया है और इसके बाद हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। इसके बाद ओटीपी हमारे मैसेज बॉक्स में आ जाएगा। उस एसएमएस से आप ओटीपी को देखकर यहाँ पर फिल कर दें और उसके बाद उसे कर दें वैलिडेट। तो हम यहाँ पर मैसेज बॉक्स में से देखकर ओटीपी को फिल कर देते हैं। हमने यहाँ पर ओटीपी फिल कर दिया है। अब इसे हम यहाँ पर वैलिडेट कर देते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं कि हमारी manav sampada की पूरी आईडी खुलकर आ गई है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जाएंगे लीव मॉड्यूल में, जहाँ से हम छुट्टी लेते हैं वहीं पर लीव मॉड्यूल ऊपर लिखा हुआ है। यहाँ पर तीन ऑप्शन बनकर आ रहे हैं, तो माई लीव पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद अप्लाई लीव पर क्लिक करेंगे। हम यहाँ पर लीव अप्लाई नहीं कर रहे हैं, केवल हम यहाँ पर Reporting Officer change करेंगे। तो जब हम अप्लाई लीव पर यहाँ पर ओके करते हैं तो आप देख सकते हैं कि पूरी डिटेल आ गई है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर हमारा जो Reporting Officer है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इसको हम यहाँ पर साइड में लिखा आ रहा है चेंज, तो इस चेंज बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ये खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पर साइड में लिखा है एडिट, एडिट पर जाएंगे और एडिट को क्लिक कर देंगे। तो हम एडिट को क्लिक कर देते हैं। एडिट को क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आप उसे ehrms code या फिर फिक्स बाई सर्च जैसे चाहें उससे आप इसे सर्च कर सकते हैं। तो उसका यहाँ पर Reporting Officer का ehrms code यहाँ पर हम डाल देते हैं। तो इस पुराने वाले को हम यहाँ पर रिमूव कर देंगे और नए Reporting Officer का ehrms code यहाँ पर हम डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर कोड डाल दिया है। इसके बाद सबसे नीचे आप देख सकते हैं Update का ऑप्शन है, Update कर देंगे। यहाँ पर लिख कर आ रहा है कि आप इसे ओके कर दें। इसके बाद ये Update हो गया है, इसे भी ओके कर दें। इस तरह से आपके Reporting Officer यहाँ पर चेंज हो जाएंगे। आप देख सकते हैं पहले जो Reporting Officer थे वो अब चेंज हो चुके हैं। तो इस तरह से साथियों आप अपने Reporting Officer को चेंज कर सकते हैं।
सहायक अध्यापक अपने हेड को ही छुट्टी सबमिट करें, इसलिए अपनी बीओ की आईडी पर छुट्टी न भेजकर अपने हेड या फिर इंचार्ज की आईडी पर ही अपने सीएल को भेजें। तो साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और मेरे और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।